So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो यहाँ पर वीडियो की शुरुआत Indian Oil Corporation लिमिटेड के साथ हम करने वाले हैं। IOC की अगर हम बात करें तो स्टॉक में 171.70 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग देखने को हमें मिल जाती है। रिटर्न की अगर बात करें तो रिटर्न स्टॉक में 1.50 रुपीज़ के अराउंड तक के देखने को मिलता है। स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ आज रही और यहाँ पर अगर देखिए आगे भी उम्मीद है कि स्टॉक में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। पिछले पाँच दिन में स्टॉक में पहले स्टार्टिंग में तो गिरावट रही थी, फिर उसके बाद शेयर में एक रिकवरी भी रही और आगे भी हमें उम्मीद है कि स्टॉक में एक अच्छी रिकवरी आएगी। यहाँ पर अगर हम देखें डिवीडेंड से रिलेटेड कुछ अपडेट्स है, आज ही की ये रिपोर्ट है। तो रिपोर्ट में अगर देखें इंडियन ऑयल और डिवीडेंड, यहाँ पर आने वाले टाइम में डिवीडेंड मिल सकता है। Indian Oil, Indian Oil public sector undertaking PSU is all set to declare its next dividend according to exchange filing. The decisions is regard will be taken during the meeting on board of board this that is schedule on take place April thirty. तो यहाँ पर तीस अप्रैल को अगर देखिए एक मीटिंग होने वाली है, डिवीडेंड को लेकर यहाँ पर कुछ डेट फिक्स की जाएगी। तो तीस अप्रैल अगर देखें तो फाइनली डिवीडेंड यहाँ पर मिलने वाला है। इस पॉइंट के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। तो IOC में डिवीडेंड को लेकर काफ़ी टाइम से हम डिस्कशन भी कर रहे थे और फाइनली ये जो न्यूज़ है इसका एक पॉजिटिव इफेक्ट पड़ सकता है स्टॉक के ऊपर और आगे भी उम्मीद है कि स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स हमें आ, मिल सकते हैं। यहाँ पर अगर बात कर ले वॉल्यूम की तो वॉल्यूम क्या कहता है स्टॉक में, तो दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू शेयर में हमें देखने को मिल जाता है। एस्टरडे की भी अगर हम बात कर ले तो एस्टरडे भी दो करोड़ के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी पॉजिटिव हैं जिसमें हंड्रेड परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं। तो ओवरऑल ये पॉजिटिव नंबर्स है यहाँ पर शेयर में, इन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान रखो। अभी जो नेक्स्ट स्टॉक है उसका नाम है आर ई सी लिमिटेड। तो आर ई सी लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स मिले हैं। 457.05 रुपीज़ के अराउंड क्लोजिंग है और स्टॉक में रिटर्न्स की बात करें तो पाँच रुपये अस्सी पैसे के अराउंड तक की तेज़ी स्टॉक में रही। लास्ट फाइव डेज़ की भी अगर हम बात कर ले तो लास्ट फाइव डेज़ में स्टॉक 24.05 रुपीज़ के अराउंड बढ़ा है और वन मंथ में भी कई अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर देखने को हमें मिल जाते हैं। और वही अगर देखिए एक न्यूज़ भी इसमें आ रही है, R E C to announce quarter four results, तो जल्दी क्वार्टर फोर रिजल्ट्स इसके अनाउंस होने वाले हैं। वही अगर देखें तो नेक्स्ट वीक यहाँ पर उम्मीदें लगाई जा रही है कि रिजल्ट्स अनाउंस हो गए।
तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें 30 अप्रैल company is registered with RBI non banking finance. तो यहाँ पर 30 अप्रैल के अराउंड राउंड एक मीटिंग यहाँ पर होगी क्वार्टर फोर एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए। तो बिल्कुल यहाँ पर तब रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो अनाउंस हो सकता है। तो इन पॉइंट्स के ऊपर भी ध्यान रखो। और साथ ही अगर देखें एक और न्यूज़ आ रही है, गवर्नमेंट काम कर रहा है setting up maritime development fund akin to power finance. तो यहाँ पर अगर देखें power finance R E R E C और आर एफ सी दोनों ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। फाइनेंस की अगर बात करें, ministry of port shipping and waterways M O P S W is actively actively working on establishing dedicated maritime development fund akin to establish sector financial institutions such as Power Finance Corporation, uh, PFC, REC and IRFC. Senior ministry officials की ओर से कंफर्म किया गया है। तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ नज़र आ जाती है। तो ओवरऑल ये दोनों ही शेयर्स में अगर देखें आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है। IOC के भी 30 तारीख को एक इंपॉर्टेंट डेट है, इसमें आरईसी भी 30 तारीख एक इंपॉर्टेंट डेट है, 30 अप्रैल काफ़ी हद तक एमपी होने वाली है इन दोनों ही शेयर्स को लेकर। तो काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं हम IOC REC को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन, निफ्टी बैंक निफ्टी की अपडेट वहाँ पर मिलने वाली है।